Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप सब लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ चॉकलेट केक की रेसिपी, जिसे कि मैंने बनाया है microwave में। यदि आपका microwave में जो केक बनाते हो आप लोग, यदि वो अच्छा नहीं बनता है तो आज का वीडियो आप लोग फुल वॉच करिएगा। बहुत सारे टिप्स मैं बताऊँगी जिससे जब भी आप microwave में कोई भी केक बनाएंगे बहुत ही अच्छा बनेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो केक बनाने के लिए सबसे पहले हमें लगाना है microwave को प्रीहीट पे। हमेशा जब भी आप केक बनाएं तो सबसे पहले microwave को प्रीहीट पे लगा दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लग, रखा है लोअर रैक। हमेशा केक के लिए लोअर रैक ही लगता है। और यहाँ पर मैंने सेट किया है convection मोड। तो convection मोड सेट करने के बाद हम इसकी 180 डिग्री सेट कर देंगे और इसे 8 से 10 मिनट के लिए प्रीहीट पे लगा देंगे। जब तक हमारा microwave प्रीहीट होता है हम अपना जो केक का बैटर है उसे बना के तैयार कर लेंगे, क्योंकि जैसे ही केक का बैटर बनेगा हमें तुरंत इसे microwave में रखना है बेक होने के लिए। तो अब सबसे पहले तो हम सारी चीज़ें जो सूखी चीज़ें हैं उन्हें छान लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने टू एंड हाफ कप करीब लिया है मैदा, और यदि आप इसे ग्राम से मेजरमेंट करेंगे तो साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा होगा। और यहाँ पर फिर उसके बाद मैंने हाफ कप लिया है कोको पाउडर, और यदि आप इसे ग्राम से करेंगे तो पचहत्तर ग्राम होगा। उसके बाद देखिए इस तरह से स्पून होती हैं, बहुत आसान तरीके से मार्केट में मिल जाती हैं, तो आप इसे इस तरह से ले लीजिएगा। इनसे मेजरमेंट बहुत अच्छा होता है। इसके जो हम बेकिंग पाउडर डालते हैं ना, तो हम इससे मेज़रमेंट करके डालेंगे। तो यहाँ पर मैं वन एंड हाफ टी एस पी ले, ले रही हूँ बेकिंग पाउडर, ठीक है। तो आप देख लीजिए। और उसका एक सबसे छोटी वाली स्पून होती है तो उसका मैं ले रही हूँ बेकिंग सोडा। ये वन फोर टी एस पी होता है, तो यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया बेकिंग सोडा और उसका थोड़ा सा डाला मैंने सॉल्ट। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से छान लेंगे और जो हमारा ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स है ना, ये हो गई हमारी तैयार। इसको हम रख देते हैं साइड में। तो हम ये इसको ना आप इस तरह से बना के भी रख सकते हैं, और जब भी केक बनाना हो तो बस आपको वेट इंग्रेडिएंट को तैयार करके आप केक बना सकते हैं। तो अब मैं यहाँ ले रही हूँ एग। तो मैं यहाँ पर पाँच एग ले रही हूँ। तो एक एक करके सारे एग फोड़ लेती हूँ मैं। आप चाहें तो कम एग से भी बना सकते हैं, लेकिन जो आज चॉकलेट वाला केक बना रही हूँ मैं फाइव एग से बना रही हूँ, क्योंकि हम कितना भी बड़ा केक हमारे मेरे घर में बन जाए तो सब ख़त्म ही हो जाता है, इसलिए मैं छोटा केक नहीं बनाती हूँ कभी भी। जब मैं अंडे वाला केक बनाती हूँ तो बड़ा ही बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने फाइव एग लिया है और यहाँ पर मैं अब इसको अच्छी तरह से इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करूँगी कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। आ, लेकिन यदि आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है, हैंड विस्कर है, तो कम से कम इसे आप पाँच मिनट के लिए बीट करिएगा हैंड विक्सर से, जिससे कि आपका जो अच्छी तरह से है वो झागदार हो जाएगा अंडा। अब हम इसमें डाल रहे हैं शुगर। तो मैंने यहाँ पर वन एंड हाफ कप यहाँ पर शुगर ऐड करी है, और ग्राम से अगर आप मेजरमेंट करेंगे तो ढाई सौ ग्राम ये शक्कर होगी। अब इसको हम फिर से इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे कम से कम एक मिनट के लिए। ये देखो जैसे ही अंडे और शक्कर मिला तो आप देख सकते हैं कितना क्रीमी क्रीमी टेक्सचर आ चुका है। इस तरह से जब टेक्सचर आता है ना तो केक बहुत बढ़िया ही बनता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा वेनिला एसेंस। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं हाफ कप ऑयल, और उसके बाद दो स्पून करीब मैं इसमें घी ऐड कर रही हूँ। और पूरा मेजरमेंट करें तो ये डेढ़ सौ एम एल करीब आपका हो जाएगा घी और ऑयल मिला के। आप चाहें तो पूरा ऑयल भी डाल सकते हैं या पूरा बटर के साथ भी इसे बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पर हमेशा इसी तरह से आधा घी और आधा तेल का इस्तेमाल करती हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं जो हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स तैयार करके रखे थे ना, तो मैं इसको अब हम इसमें ऐड कर देते हैं। और एक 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 साथ पूरा ऐड नहीं करना है, आपको थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से ऐड करना है।
इसी तरह से ऐड करने से ना जो लम्स वगैरह होते हैं, गुठलियाँ वगैरह होती हैं, वो नहीं पड़ती हैं केक में। तो अब सब सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और अभी देखिए बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो अब हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे, क्योंकि जो चॉकलेट केक का बैटर होता है ना वो थोड़ा सा गीला होता है, तभी वो जो चॉकलेट केक बनता है ना वो अच्छा तरह से मॉइस्ट बनता है। तो अब यहाँ पर मैंने आधा कप करीब यहाँ पर दूध ऐड कर दिया है और दूध को अच्छी तरह से हमें केक के बैटर में पहले अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। जब दूध केक के बैटर में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा ना, अब उसके बाद हम जो इलेक्ट्रिक बीटर है वो लेंगे। तो मुझे थोड़ा सा केक का बैटर थोड़ा सा सूखा सा लग रहा था, तो मैंने थोड़ा सा दूध और ऐड कर दिया है और दूध को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इलेक्ट्रिक बीटर से मैं इसे फिर से कम से कम एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह से बीट करूँगी, जिससे कि जो एकदम से हल्का हल्का सा जो हमारा बैटर है ना वो हो जाएगा, इसमें एयर आ जाएंगी और हमारा जो बैटर है बहुत ज़्यादा हल्का हो जाएगा। कि देखिए इस तरह से प्लेट्स वगैरह आते, आप जब एक दो मिनट के लिए इस तरह चलाएंगे ना तो इसमें इस तरह से धारी जैसे लाइंस लाइन आ जाती है ना, इस तरह से आने लगती है। मतलब जो हमारा केक का बैटर है बहुत अच्छी तरह से फिट चुका है। अब हम एक केक का मोल्ड लेंगे। तो मैं यहाँ पाँच एक का केक बना रही हूँ, काफ़ी बड़ा बनता है, इसलिए मैं यहाँ पर बीच में एक एल्यूमिनियम की ग्लास लगा रही हूँ। इससे हमारा केक जल्दी कुक हो जाता है और यदि हम बीच में कुछ नहीं लगाते ना तो केक को बेक होने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन जब इस तरह से हम ग्लास वगैरह लगा देते हैं ना, और ये एल्यूमिनियम की ही ग्लास है, तो हमारा केक जल्दी कुक हो जाता है। अब मैं थोड़ा सा इस तरह से इसे टैप कर देती हूँ कि जिससे जो भी एयर बबल्स हैं वो निकल जाएँ। अब इसे रख देते हैं हम microwave में और अब हम इसका टाइम सेट कर देते हैं। तो 180 डिग्री पर हम इसे बेक करेंगे। आप ध्यान रखिएगा केक कभी भी ज़्यादा हो या कम, केक हमेशा 180 डिग्री पर ही बेक होता है। और यहाँ पर मैंने 40 मिनट्स का टाइम लगा दिया है। 40 मिनट्स के बीच में आप इसे एक दो बार चेक कर लीजिएगा। हमेशा 25 मिनट्स के बाद ही केक चेक करिएगा। वैसे जब हम पाँच एग का केक बनाते हैं, बड़ा केक होता है, तो इसे 30 मिनट्स के बाद ही चेक करना चाहिए। तो आप 30 मिनट्स के बाद चेक करिएगा। यदि आपको लगे कि हाँ अभी 10 मिनट में भी केक नहीं होगा तो आप टाइम को और बढ़ा सकते हैं। और यदि मैं, जैसे मेरे पास तो ग्लास थी तो मैंने वो लगा दी, लेकिन यदि आप ग्लास नहीं लगाएंगे ना तो आपको कम से कम साठ साठ मिनट से ऊपर ही इस केक को बेक करने में टाइम लगेगा। तो यहाँ हमारा केक 40 मिनट्स में हो चुका था और अब मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हमारा केक बेक हुआ है। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारा चॉकलेट केक बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे ठंडा करके आप एंजॉय कर सकते हैं और इसे इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो बस आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आप सब लोग से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching my video. Bye bye.